सो, जय दोस्तों, मैं जुवेश कुमार स्वागत करता हूं आपका defence adda 247 पर। तो कैसे हैं आप सभी लोग? तो 18 जनवरी से आपका agniveer VAYU का एग्जाम होने वाला है। तो आज उसके लिए मैं लाया हूं आपके लिए एक मैराथन क्लास, जिसमें मैं आपको वो क्वेश्चंस कराऊंगा जो आपके अग्निवीर के एग्जाम में आने के चांसेस बहुत ज्यादा है। इसमें आपका करंट अफेयर्स भी होगा, स्टैटिक जीके भी होगा और AWARDS और अपॉइंटमेंट्स भी आपके होंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज के इस सेशन को। I hope आप इस सेशन को पूरा देखें और ऐसा मेरा अनुमान है कि आपको <coughs> इस सेशन में आपको क्या मिलेगा, वो क्वेश्चंस मिलेंगे जो आपके एग्जामिनेशन में पूछे जाएंगे। So one shot of GK जल्दी जल्दी हम करेंगे, तेज तेज गति के साथ करेंगे। ओके बिल्कुल, तो चलिए शुरू करते हैं आज के पहला क्वेश्चन। मूसी और भीमा ये जो नदियां हैं ये कौन किसकी सहायक नदियां हैं? ओके जल्दी से बताइएगा, मूसी और भीमा ये जो नदियां हैं ये कौन सी नदी की सहायक नदियां? महानदी की, कृष्णा नदी की, कावेरी नदी की या ब्रह्मपुत्र नदी की? ध्यान रखिएगा कि आपको हमेशा जो मेन मेन या मुख्य नदियां हैं उनकी सहायक नदियों के बारे में जानकारी होनी चाहिए। जैसे इस क्वेश्चन का आंसर आपका क्या है, कृष्णा नदी। कृष्णा नदी जो है महाराष्ट्र के महाबलेश्वर से इसका उत्पन्न होती है, यानी ये ओरिजिनेट होती है। ओके ओके चलो बिल्कुल एकदम बढ़िया मिस्टर डीपू शॉर्ट। चलो चलो <clears throat> आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा। ये 1025 का बात है जब महमूद गजनवी ने भारत पर आक्रमण करा था। महमूद गजनवी ने भारत पर 17 बार आक्रमण करा था और इसका जो 16वां आक्रमण था वो पवित्र सोमनाथ मंदिर पे था और 1025 में था। तो इसको महमूद गजनवी, महमूद गजनवी क्योंकि ये अफगानिस्तान के गजनी जी ने का था। ओके तो चलिए <clears throat> हाँ आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा। टीवी रिमोट, आपका जो टीवी रिमोट है ये किस पे काम करता है? इंफ्रारेड पे। ये जैसे मैं ये स्लाइड चेंजर यूज कर रहा हूं तो ये भी आपका किस पे काम करता है? ये आपका इंफ्रारेड पे काम करता है। जो अल्ट्रासोनिक वेव्स हैं, ठीक है, पराश्रव्य तरंगे, ये इनका उपयोग आपका एक तो सोनार में होता है और सोनार के अलावा आपका फैदोमीटर में होता है। फैदोमीटर वो यंत्र होता है जिससे समुद्र की या सागर की गहराई को मापा जाता है, ठीक है। उसके अलावा रेडियो वेव्स या माइक्रोवेव्स, जो आपका सैटेलाइट, अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए कि भाई सैटेलाइट या वायरलेस जो होता है, सैटेलाइट या वायरलेस कम्युनिकेशन, तो वो आपका किस पे होता है? सो वो आपका माइक्रोवेव्स पे होता है। और जो रेडियो प्रसारण होता है हमारा, वो आपका रेडियो वेव्स पे होता है। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा, एस्कॉर्बिक एसिड को हम किस नाम से जानते हैं? Vitamin K, vitamin A, vitamin B या विटामिन सी? देखो विटामिन के जो होता है हरी पत्तेदार सब्जी में होता है और हमारे शरीर में रक्त का थक्का बनाने के लिए बहुत इसको जरूरी होता है। इसका जो रासायनिक नाम होता है वो होता है फाइलो क्यूनॉन होता है इसका। इसका रासायनिक नाम क्या होता है? फाइलोक्यूनॉन। विटामिन ए जो होता है ये तो होता है रेटिनॉल, इसकी कमी से हमें रात में दिखाई नहीं देता, रतौंधी हम इससे बोलते हैं, ठीक है। और ध्यान रखिएगा, इसके बाद आपका अगला क्वेश्चन जो है, वेरी गुड, हाँ ओके, चलो आगे बढ़ते हैं। और विटामिन सी जो है आपका, ओके, विटामिन सी जो है आपका एस्कॉर्बिक एसिड इसका नाम है। चलो आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन, ओके, अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा। एडवर्ड जेनर, एडवर्ड जेनर जो है ये इन्होंने कौन से रोग या कौन सी बीमारी का टीका खोजा था, बनाया था? एडवर्ड जेनर को ना आपका टीकाकरण का जनक कहा जाता है। किसका बोला जाता है? टीकाकरण का जनक। और इन्होंने चेचक, ठीक है, सत्रह सौ अट्ठानवे में चेचक के टीके की खोज करी थी। किसकी खोज करी थी? खोज नहीं करी थी, मतलब आविष्कार करा था, इन्वेंट करा था, खोज नहीं कहेंगे। अच्छा, आजाद हिंद फौज आपका कैप्टन मोहन सिंह ने बनाई थी, ठीक है, कैप्टन मोहन सिंह ने जापान की सहायता से। और आजाद हिंद फौज का जो गठन है ये आपका कब हुआ था? उन्नीस सौ तैंतालीस में इसका गठन किया गया था। आपसे यहाँ पूछा गया है कि आजाद हिंद फौज का गठन कहाँ पे किया गया था, तो ध्यान रखिएगा आजाद हिंद फौज का जो गठन है वो आपका सिंगापुर में किया गया था। जापान ने भारतीय सैनिकों को युद्धबंदी बना लिया था, उनमें से एक थे कैप्टन मोहन सिंह, जिन्होंने आजाद हिंद फौज का निर्माण करा था, जो आगे चलकर जिसका नेतृत्व किसने संभाला था, आगे चलकर जिसका नेतृत्व आपके हमारे सुभाष चंद्र बोस जी ने संभाला था। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे ये रहा, इंकलाब जिंदाबाद। और अभी आजाद हिंद फौज की बात आई, आज आर्मी डे भी है, सो आज सेवेंटी फिफ्थ आर्मी डे भी हम सेलिब्रेट कर रहे हैं। Who initiated slogan of Inquilab Zindabad? इंकलाब जिंदाबाद जो है, ये जो नारा है ये सबसे ज्यादा यूज करा था भगत सिंह ने। लेकिन ध्यान रखिएगा ये जो इंकलाब जिंदाबाद जो नारा था ये दिया किसने था? हसरत मोहानी ने दिया था। किसने दिया था? हसरत मोहानी ने। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, गौतम बुद्ध कौन से वंश से थे? गौतम बुद्ध आपका कौन से वंश से थे? तो जो गौतम बुद्ध थे आपके, ये आपके कहां से थे? शाक्य वंश के थे। इसी वजह से इनको, इनका एक दूसरा नाम है शाक्य मुनि भी इनको बुलाया जाता है। किस नाम से बुलाया जाता है? शाक्य मुनि के नाम से भी इनको बुलाया जाता है। अगला क्वेश्चन, पेरिस्कोप। पेरिस्कोप आपका किस में यूज किया जाता है? पेरिस्कोप आपका टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन पे काम करता है, यानी पूर्ण आंतरिक परावर्तन। और इसका उपयोग सबमरीन में, क्योंकि सबमरीन जो पनडुब्बी होती है पानी के नीचे डूबी हुई होती है, पानी के नीचे होती है, और पानी की सतह पे देखने के लिए इसका उपयोग किया जाता है। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा, दूध का पीएच मान कितना होता है?
आपको बताना है <clears throat> कि दूध का, दूध हमारा जो होता है वो कैसा होता है। देखो यहाँ पर 7.4 तो हमारा किसका होता है, ब्लड का होता है, और दूध का जो पीएच मान होता है वो कितना होता है, 6.5 होता है, 6.6 होता है। बताओ दूध का पीएच मान, दूध का पीएच मान कितना होता है, या 6 होता है। देखो यूरिन जो होता है हमारा, ठीक है, इसका पीएच मान तो आपका 6 होता है, और जो हमारी लार होती है, लार सलाइवा जिसे हम बोलते हैं, ओके, इसका पीएच मान आपका 6.5 होता है, और दूध का पीएच मान जो होता है 6.6 होता है। सी ऑप्शन इसका करेक्ट है। अगला क्वेश्चन, आ, तुगलकाबाद, आजकल कल ही न्यूज में था, ठीक है, तुगलकाबाद और indian air force का स्टेशन भी है इस तुगलकाबाद के पास, उसे वायुसेना बाद के नाम से बुलाते हैं। तो ये आपका किसने बनाया था? फिरोज शाह। देखो तुगलकाबाद है तो तुगलक नहीं बनाया होगा, फिरोज शाह तुगलक, अलाउद्दीन खिलजी तो नहीं होगा। इस क्वेश्चन का आंसर जो है वो कौन सा है? गयासुद्दीन तुगलक, जो तुगलक वंश का संस्थापक था। बिल्कुल साजिद आपने सही बताया। फिरोज शाह तुगलक ने कौन कौन से शहर बनाए? देखिए फिरोज शाह तुगलक ने, इसने उत्तर प्रदेश में चूड़ियों के लिए बड़ा प्रसिद्ध है फिरोजाबाद, ठीक है, इसने शहर बनाया। हरियाणा में हिसार शहर इसने बनाया। पंजाब में फिरोजपुर, फिरोजपुर इसने बनाया। दिल्ली में कोटला, ठीक है, फिरोज शाह कोटला बुलाया जाता था, और इसने कुतुब मीनार के निर्माण को रिपेयर भी कराया था और पांचवी मंजिल भी बनवाई थी। चलिए अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे, आपको बताना है कि कौन से वैज्ञानिक ने ग्रहों की गति का नियम दिया था। तो ये हम नाइन्थ क्लास में पढ़ते हैं, तो केपलर, गैलीलियो, न्यूटन या कॉपरनिकस। सो इस क्वेश्चन का आंसर आपका क्या होगा? इस क्वेश्चन का आंसर आपका क्या होगा? केपलर। केपलर ने ग्रहों की गति का नियम दिया था। गैलीलियो ने ग्रहों की खोज करी थी, इन्होंने सैटर्न यानी शनि ग्रह तक की खोज की थी। न्यूटन ने आपका ग्रेविटी गुरुत्व के बारे में बताया था, और कॉपरनिकस ने बताया था कि जो सूर्य है हमारे सौर मंडल के केंद्र में है और बाकी सारे ग्रह इसकी परिक्रमा कर रहे हैं। ओके, अगला क्वेश्चन, ओके आपकी स्क्रीन पर ये रहा। How many days in one year of Venus. Venus जो है हमारे सौर मंडल का सबसे गर्म ग्रह है, ठीक है, और इसे पृथ्वी का जुड़वा ग्रह है या पृथ्वी की बहन भी कहा जाता है। और जैसे पृथ्वी पश्चिम से पूर्व घूमती है, ये पृथ्वी पृथ्वी के विपरीत घूमता है, यानी इसमें जो सूर्योदय होता है वो पश्चिम दिशा में होता है क्योंकि ये पूर्व से पश्चिम घूमता है। इसका जो दिन है ना, इसका जो दिन है इसके साल से बड़ा होता है, इसका जो दिन है इसके साल से बड़ा होता है, क्योंकि ये 224 दिन में तो सूर्य की परिक्रमा करता है, लेकिन इसके सूर्य उदय से सूर्य अस्त होने में 244 दिन लग जाते हैं, ठीक है। सो आपका यहाँ पर तो क्या क्वेश्चन होगा इसका, 225 इसका आंसर होगा, ठीक है। One year, how many days in one year, तो 225 दिन होता है। और लेकिन इसका जो दिन है ना वो उसके साल से बड़ा होता है। ओके, चलो आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। सभी को राम राम जी, राम राम। चलो अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे, वायुमंडल का कि में कई सारी परतें होती हैं आपकी। सबसे पहले क्षोभ मंडल, समताप मंडल, मध्य मंडल और आयन मंडल। तो जो आपका इलेक्ट्रॉन से बनी होती है वो आपकी आयन मंडल, और जो रेडियो तरंगे हैं वो इसी आयन मंडल से टकराकर दोबारा पृथ्वी की ओर आती है। तो जो आपका रेडियो कम्युनिकेशन होता है ना वो आयनोस्फीयर के कारण होता है। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा, भूकंप के परिमाण को किससे मापा जाता है? भूकंप के परिमाण को किससे मापा जाता है? तो भूकंप के परिमाण को रिक्टर स्केल पे मापा जाता है। और अगर इसकी भूकंप की तीव्रता पूछ ली जाए तो वो आपके लिए कौन सी होती है? वो आपके लिए मर्सिली होती है, ठीक है, ध्यान रखिएगा मर्सिली। तीव्रता की अगर मैं बात करूं, जहां तक मैं बात करूं बैरोमीटर, वायुमंडलीय दाब, आपका एनीमोमीटर जो आपका पवन का वेग होता है उसको मापा जाता है। चलो अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा, पक्षियों के अध्ययन को किस नाम से जाना जाता है? देखो एटोनोलॉजी, ये जो नीचे है ये कीड़ों के अध्ययन को बुलाते हैं। हर्पेटोलॉजी, ये आपका जो रेंगने वाले जीव होते हैं और जो उभयचर होते हैं यानी रेप्टाइल्स, ठीक है, रेप्टाइल्स और एम्फीबियन की करते हैं। इक्थियोलॉजी आपका फिश का होता है। और ऑर्निथोलॉजी कई बार एग्जाम में पूछा गया, पक्षियों के अध्ययन को बोला है। ओके, चलो अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा। आपको ये बताना है कि निम्नलिखित में से कौन सा वेद आपका भारतीय दवाओं से संबंधित है, यानी आयुर्वेद की बात हो रही है। ये तो हमारे चार वेद होते ही हैं, इनके उपवेद भी होते हैं। तो आपका जो तंत्र मंत्र से संबंधित वेद होता है ना, अथर्ववेद हम उसे बोलते हैं। बिल्कुल बिल्कुल। <clears throat> देखो यहाँ पर आपको एक लिंक भी चल रहा है, अगर आप अग्निवीर की तैयारी कर रहे हैं तो प्रैक्टिस करना बहुत इंपॉर्टेंट है। तो आज आपको मात्र उनतालीस रुपए में, उनचास रुपए में आपको अग्निवीर की टेस्ट सीरीज आपको मिलेगी, मैं आपको ये भी दिखाऊंगा। अगला क्वेश्चन, कौन से दिल्ली सल्तनत के सुल्तान ने ब्राह्मणों पर जजिया कर लगाया था? ये एक प्रकार का धार्मिक कर था और ये किसने लगाया था? फिरोज शाह तुगलक ने लगाया था। किसने लगाया था? फिरोज शाह तुगलक ने कर लगाया था। बिल्कुल। चलो अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, निम्नलिखित में से सबसे पहले कौन आए थे? यानी यहाँ पर है निम्नलिखित में से यूरोपीय लोगों में से भारत में व्यापारी के रूप में स्वतंत्रता में से पहले आने वाला, यानी सबसे पहले भारत में कौन से यूरोपीय लोग आए थे? तो वास्को डी गामा आया था, आप सभी जानते हो। कहाँ आया था? कालीकट में आया था। और कब आया था? वो आया था सत्रह मई, ठीक है, सत्रह मई चौदह को। दरअसल वास्को ड गामा ने भारत के लिए समुद्री रास्ते की खोज करी थी। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, इंटरसेक्शन पॉइंट, यानी ये इस तरीके से पृथ्वी है हमारी, ठीक है, ये हो गई विषुवत रेखा जिसे हम इक्वेटर बोलते हैं, और ये हो गया ग्रीनविच मीन टाइम जिसे हम प्रधान मध्याह्न यानी क्या बोलते हैं, प्राइम मेरिडियन। तो ये आपका एक दूसरे को कहाँ इंटरसेक्ट करता है, तो ये आपका अटलांटिक ओशियन में एक जगह पड़ती है नल आइलैंड, वहां पर एक दूसरे को क्या करता है, एक दूसरे को काटते हैं, इंटरसेक्ट करते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा, भारतीय संविधान में पंचायतों की शक्ति कौन से अनुसूची से संबंधित है? देखो आठवीं अनुसूची भाषाएं, भारत का संविधान 22 भाषाओं को मान्यता देता है, ध्यान रखिएगा। कभी क्वेश्चन पूछा जाए कि हमारा संविधान कितनी भाषाओं को मान्यता देता है, तो 22 भाषाओं को मान्यता देता है। दसवीं अनुसूची दल बदल कानून से है, ठीक है, दसवीं अनुसूची दल बदल कानून से है, और ग्यारहवीं अनुसूची आपका पंचायत से रिलेटेड है। जो पंचायत जो जोड़ा गया था भारत के संविधान में, वो तिहत्तरवां संविधान संशोधन, ठीक है, उन्नीस सौ बानवे के तहत। और ध्यान रखिएगा सचिन तेंदुलकर का बर्थडे 24 अप्रैल को आता है। 24 अप्रैल को हर साल हम पंचायती राज दिवस मनाते हैं, ठीक है। 24 अप्रैल को हम हर साल पंचायती राज दिवस के तौर पर मनाते हैं, क्योंकि 24 अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे को, ठीक है, कानून तो पास उन्नीस सौ बानवे में हो गया था, लेकिन राष्ट्रपति ने जो हस्ताक्षर करे थे पंचायती राज पे, वो 24 अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे को करे थे और तब से ये लागू हुआ। ओके, चलो अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, धन विधेयक। धन विधेयक जो होता है ना, केवल लोकसभा में ही प्रस्तुत किया जाता है, ध्यान रखिएगा, और राज्यसभा में से भेजा जाता है। राज्यसभा इसमें कोई फेर बदल करे या ना करे, इसे पास मान लिया जाता है, ठीक है। और ये आपका आता अनुच्छेद 110 में। आपका जो बजट है, ठीक है, बजट ये आपका किस में आता है, अनुच्छेद 112 में आता है। बजट आपका किस में आता है, अनुच्छेद 112 में आता है। चलो अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा, भाई सिटी ऑफ फेस्टिवल किसे कहा जाता है? वाराणसी को, मदुरई को, चेन्नई को या रमंथापुरम को, बताओ। तो ध्यान रखिएगा सिटी ऑफ फेस्टिवल आपका किसको बुलाया जाता है, मदुरई को, और ये बहुत एक पुरानी, बहुत एक पुराना शहर है। चलो अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर ये रहा, आ, नाइट विजन। तो इंफ्रारेड को हम एक तो रिमोट में भी यूज करते हैं, सिकाई के लिए भी यूज करते हैं, और रात में देखने के लिए भी हम किसका उपयोग करते हैं, आपका इंफ्रारेड का ही उपयोग करते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, आपको बताना है कि northern part of western coastal plain, अगर अगर आप यहाँ पर इस तरीके से देखो, ये हमारे कोस्टल प्लेन है, ठीक है, आ, ये आपका गुजरात का तट हो गया, इसे काठियावाड़ कोस्ट बोलते हैं। इधर आपका क्या आता है, इधर आपका कोंकण आता है, इधर आपका कन्नार कन्नड़ कोस्ट आता है और इधर आपका मालाबार कोस्ट आता है और ये आपका कोरोमंडल होता है। तो कोरोमंडल तो तमिलनाडु क्या है और वो पश्चिम की तरफ है और यहाँ पे उत्तर पूछा है तो ये आपका कौन सा है, कोंकण कोस्ट है। कोंकण महाराष्ट्र और गोवा के तट को कोंकण बोला जाता है। ओके, महाराष्ट्र क्योंकि पश्चिम की ओर उत्तर ये कोंकण ही पड़ेगा ना, ठीक है। तो अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा कि भाई ये बताओ कि हमारे जो अनु संविधान में राज्य के नीति निर्देशक तत्व में आपका पंचायती राज आपका कौन से उसमें दिया गया है? तो पंचायती राज आपका अनुच्छेद 40 में दिया गया। किसमें दिया गया? अनुच्छेद 40 में दिया गया है। ओके, अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, लोक लेखा समिति, ये संसद की सबसे पुरानी समिति है, ठीक है, और इसमें आपके ना 22 सदस्य होते हैं, ध्यान रखिएगा, जिसमें से 15 तो आपके लोकसभा से आते हैं और बाकी के सात आपके जो आते हैं वो कहाँ से आते हैं, राज्यसभा से आते हैं। 15 लोकसभा से आते हैं, सात आपके कहाँ से आते हैं, राज्यसभा से आते हैं, ठीक है। और ध्यान रखिएगा स्पीकर जो होते हैं लोकसभा के वो उसको चयनित करते हैं और हमेशा आपका जो लोकसभा के जो ये पीएसी का मेंबर होंगे वो हमेशा आपके कौन होंगे, विपक्ष से ही होंगे, लीडर ऑफ अपोजिशन ही बनता है। अगला क्वेश्चन, वायु में जो ध्वनि की चाल है वो किस पर निर्भर करती है? Speed of sorry speed of wind depend किस पे करती है? स्पीड ऑफ साउंड वायु में तो टेम्परेचर पे डिपेंड करती है, ध्यान रखिएगा। अगर एक डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर बढ़ जाता है ना तो आपका दशमलव छह एक मीटर पर सेकंड आपकी आवाज की जो आपकी ध्वनि की गति है वो बढ़ जाती है। इसी वजह से गर्मियों में आवाज ज्यादा सुनाई देती है, ठंड में आवाज कम सुनाई देती है। ओके, चलो <clears throat> अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा। आपको बताना है कि निम्नलिखित में से कौन सी नदी का उद्गम स्थल भारतीय क्षेत्र में नहीं है, ठीक है। आ, योगेंद्र जी अब आपका आएगा मई या जून के आसपास आएंगी, ठीक है। तो अब बताओ इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा, गोदावरी, झेलम, रावी या घाघरा नदी, क्या होगा इस प्रश्न का उत्तर? ओके, जय हिंद श्वेता बाला। तो ध्यान रखो, अगर हम इस तरीके से इंडिया का मैप बनाएं, ठीक है, और आप देखोगे जहां भगवान शिव का निवास स्थान है कैलाश, वहां से आपको चार नदियों का उद्गम स्थल है। यहाँ पर है ना ये भगवान शिव का निवास स्थान। अब देखो यहाँ से इधर तो निकलती है इंडस, सिंधु नदी हम इसे बोलते हैं, ठीक है, इंडिया का नाम भी इस पे पड़ा है। यहाँ से निकलती है ब्रह्मपुत्रा नदी, ठीक है।
यहाँ दो झील हैं, एक राक्षस झील है और एक मानसरोवर झील है। मानसरोवर, राक्षस झील से आपकी सतलुज नदी निकलती है और मानसरोवर से आपकी घाघरा नदी निकलती है। तो डी ऑप्शन होगा इसका आंसर, क्या होगा? डी ऑप्शन होगा। ओके, चलो अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा। आपको बताना है कि which of the following important river does not originate from Western Ghat, यानी आपकी ये पश्चिम की ओर बहने वाली नदियां हैं, ठीक है, तो पश्चिम सॉरी पूर्व की ओर बहने वाली नदियां हैं, जैसे गोदावरी आपका त्र्यंबकेश्वर से निकलती है, ये गोदावरी हो गई, महाबलेश्वर से आपका कृष्णा नदी और ब्रह्मगिरी हिल से आपका कावेरी नदी। लेकिन जो महानदी है, ठीक है, महानदी ये आपका छत्तीसगढ़ से उत्पन्न होती है। महानदी पर भारत का सबसे लंबा बांध है। ओके ओके ओके, महानदी पर आपका सबसे लंबा बांध है जिसको हीराकुंड बांध के नाम से जाना जाता है। चलिए अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा। बिल्कुल आपको बताना है कि भारतीय वायुसेना नौसेना का वायु स्टेशन, ठीक है, भारतीय नौसेना का वायु स्टेशन यानी इंडियन नेवी की भी एक एयरफोर्स है, ठीक है, वो कहाँ पर है? वो पोर्ट ब्लेयर में है, चेन्नई में है, विशाखापट्टनम में है या मुंबई में है? देखो विशाखापट्टनम में भारतीय नौसेना का सबमरीन स्कूल है और मुंबई में तो, और इसकी कमांड भी आपकी जो वेस्टर्न कमांड है वो विशाखापट्टनम में, मुंबई में ईस्टर्न कमांड है, और पोर्ट ब्लेयर में आईएनएस उत्तरकोश, ठीक है, पोर्ट ब्लेयर में क्या है? आईएनएस उत्तरकोश, जो आपका भारतीय नौसेना का एक वायु स्टेशन है। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, प्रकाश की चाल जो होती है वो कितनी होती है? प्रकाश की चाल अगर हम देखें तो three into ten to the power eight metre per second होती है। यानी अगर देखा जाए प्रकाश की चाल तो वो एक सेकंड में तीन लाख किलोमीटर होती है। तो प्रकाश निर्वात में, वैक्यूम में आपका एक एक साल में जितनी दूरी तय करता है उसे 9.46 point four six into ten to the power fifteen metres होती है। ये दूरी की इकाई होती है और आपका खगोलीय में यानी आपका स्पेस में डिस्टेंस को इसी से ही मेजर किया जाता है। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, चमगादड़ अपने जो है, चमगादड़ जो है बैट जिसे बोलते हैं, तो ये रात में उड़ता है, तो ये कौन सी तरंगों को उपयोग करता है? तो चमगादड़ जो है ना वो आपका अल्ट्रासोनिक वेव, चमगादड़ और डॉल्फिन ऐसे दो जीव हैं जो पराश्रव्य तरंगों को उत्पन्न भी कर सकते हैं और इनको सुन भी सकते हैं। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा, ध्वनि तरंग आपका किसमें यात्रा नहीं कर सकती? सॉलिड, लिक्विड, गैस या वैक्यूम? तो ध्वनि तरंग एक यांत्रिक यानी मैकेनिकल वेव होती है। यांत्रिक तरंग वो तरंग होती है जो एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाने के लिए उन्हें किसी ना किसी माध्यम की आवश्यकता होती है, तो जाहिर सी बात है वो निर्वात में ट्रेवल नहीं कर सकती हैं। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा, ध्वनि की जब ध्वनि तरंग वायु से जल में गमन करती है, यानी एयर से वाटर या किसी भी मीडियम में जाए और कोई भी तरंग हो, कोई भी तरंग हो, जरूरी नहीं ध्वनि तरंग हो, तो उसकी वेवलेंथ चेंज हो जाएगी, उसकी स्पीड चेंज हो जाएगी, लेकिन उसकी कभी भी किसी भी तरंग की जो आवृत्ति है यानी फ्रीक्वेंसी है वो कभी भी उसकी चेंज नहीं होगी। अगला क्वेश्चन ये है, वायुयान में, ठीक है, वायुयान में ऊंचाई मापने के लिए किस यंत्र का उपयोग किया जाता है? तो वायुयान में ऊंचाई मापने के लिए हम ऑल्टीमीटर का यूज करते हैं। ओके, तुंगता मापी इसे हम बोलते हैं, ऑल्टीमीटर का हम इसको उपयोग करते हैं। ओके, <clears throat> अब ये आपको मैंने अभी थोड़ी देर पहले बताया कि भाई समुद्र की गहराई मापने के लिए किसका उपयोग करते हैं, तो समुद्र की गहराई मापने के लिए हम किसका उपयोग करते हैं, आपका फैदोमीटर। ये जो हाइग्रोमीटर है ना, इससे हम आर्द्रता को मापते हैं। किसको? आर्द्रता यानी ह्यूमिडिटी को मेजर करते हैं। किसको मेजर करते हैं? ह्यूमिडिटी यानी आर्द्रता को मापते हैं। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे, ऑप्टिकल फाइबर यानी प्रकाश तंतु जो होते हैं, ऑप्टिकल फाइबर प्रकाश तंतु जो होते हैं, स्पीड सही है ना, हम सही स्पीड से चल रहे हैं ना, क्योंकि फटाफट मैं आपको क्वेश्चंस भी करा रहा हूं, अब आपका तो केवल प्रैक्टिस मोड में होना चाहिए। हाँ जी दिग्विजय सिंह, चलो ओके। ऑप्टिकल फाइबर्स, तो ऑप्टिकल फाइबर्स आपका किस पे वर्क करते हैं, ठीक है, तो ऑप्टिकल फाइबर्स आपका टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन पे काम करते हैं। हीरे का जो चमकना होता है वो भी टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन, जो हमें रेगिस्तान में मिराज देखने को मिलता है जिसको मर्ग मरीचिका बोलते हैं, उसको भी हम क्या बोलते हैं, वो total internal reflection. Dispersion of light के कारण आपका क्या होता है, आपको रेनबो दिखाई देता है, ठीक है। डिस्पर्जन ऑफ लाइट के कारण आपको क्या दिखाई देता है, रेनबो दिखाई देता है। स्कैटरिंग ऑफ लाइट के कारण हमारा जो आकाश है वो हमें नीला दिखाई देता है, ब्लू कलर का। और रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट के कारण, रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट के कारण आपका जो तारों का टिमटिमाना, ठीक है, तारों का टिमटिमाना जो आपको देखने को मिलता है वो रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट, और, और इसके अलावा रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट के कारण आपका अर्ली सनराइज, ठीक है, दो मिनट पहले हमें सूर्य दिखाई दे, सूर्य उदय से दो मिनट पहले सूर्य उदय, सूर्य हमें दिखाई देने लगता है, और आपका डिलेड, डिलेड सनसेट ये भी हमें देखने को मिलता है। अर्ली सनराइज और डिलेड सनसेट भी आपको देखने को मिलता है। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे, फंडामेंटल ड्यूटीज। ये फंडामेंटल ड्यूटीज पहले भारत के संविधान में थी नहीं, तो आपका सरदार स्वर्ण सिंह समिति, ओके, सरदार स्वर्ण सिंह समिति के सुझाव के आधार पर, ठीक है, इस इन फंडामेंटल ड्यूटीज को आपका बयालीसवां संविधान संशोधन 1976 के द्वारा आपका उस समय के यूएसएसआर, आज के रशिया से लिया गया था और इसको भाग चार का में जोड़ा गया था। इसका एक ही अनुच्छेद है, आर्टिकल आर्टिकल 51 ए। अच्छा ये बताओ भारत में मतलब कितने मौलिक कर्तव्य हमारे, कितनी फंडामेंटल ड्यूटीज है? जरा आंसर बताओ इस क्वेश्चन का, कितनी फंडामेंटल ड्यूटीज है हमारे पास, कितनी फंडामेंटल ड्यूटीज है? इस क्वेश्चन का जरा आंसर बताइएगा, कितनी फंडामेंटल ड्यूटीज है हमारे पास, ये बताओ। तो ध्यान रखिएगा हमारे पास कितनी फंडामेंटल ड्यूटीज है। जब ये जोड़ी गई थी तो तब तो दस थी, लेकिन जब शिक्षा के अधिकार को बता दिया गया तो ग्यारह हो गई हैं। चलो अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर। <clears throat> हम जो भारत की संविधान सभा है उसने भारत का झंडा जो है, हमारा राष्ट्रीय ध्वज, इसको कब अपनाया था? ठीक है, तो ध्यान रखिएगा भारत का जो राष्ट्रीय ध्वज है वो हम, या राष्ट्रीय झंडा दिवस जो है वो हर साल हम 22 जुलाई को मनाते हैं। कब मनाते हैं? हर साल 22 जुलाई को मनाते हैं। अगला क्वेश्चन, अभी आपको बताना है कि प्रेसिडेंट ऑफ कीनिया, कीनिया के राष्ट्रपति कौन बने हैं? ठीक है, जल्दी से बताओ, प्रेसिडेंट ऑफ कीनिया, कीनिया के राष्ट्रपति कौन बने हैं? अभी हाल ही में बने हैं ये, तो कीनिया के राष्ट्रपति जो बने हैं उनका नाम है विलियम रुतो। ओके, चलो अगला question, which state has India to develop world largest jungle safari? विश्व की सबसे लंबी बड़ी जंगल सफारी कौन सी स्टेट ने शुरू करेगा? उत्तर प्रदेश, हिमाचल प्रदेश, राजस्थान या हरियाणा? तो जल्दी से बताओ इस प्रश्न का उत्तर क्या होगा। What will be the answer of this question? Hmm बताओ बेटा क्या होगा इस क्वेश्चन का आंसर? ओके, जल्दी से बताओ इस क्वेश्चन का आंसर, क्वेश्चन नंबर 42 का आंसर। देखते हैं आप में से कितने लोग इस क्वेश्चन का आंसर दे पाएंगे। जल्दी से बताओ, आपको बताना है कि आ, सबसे बड़ी जो जंगल सफारी है वो कौन सा? मेरे ख्याल से उत्तर प्रदेश है। ठीक है, उत्तर प्रदेश नहीं, हरियाणा है, हरियाणा, हरियाणा, वर्ल्ड लार्जेस्ट जंगल सफारी हरियाणा है, हरियाणा। ओके, उत्तर प्रदेश मैं चेक कर रहा था, मेरे को उत्तर प्रदेश लग रहा था, लेकिन इस क्वेश्चन का आंसर हरियाणा है, हरियाणा में होगा तो ठीक है। फिर प्रेसिडेंट ऑफ हॉकी इंडिया, ध्यान रखिएगा अभी परसों आपका एफआईएच जो अंतर्राष्ट्रीय संस्था है हॉकी की, उसने क्या है 2023 में हॉकी वर्ल्ड कप इंडिया में शुरू हो चुका है। आज मेरे ख्याल से मैच भी है इंडिया का।
तो उसके जो अध्यक्ष हैं, ये आपसे पूछा जा सकता है, दिलीप टिर्की बने। कौन बने हैं? दिलीप टिर्की। चलो अगला क्वेश्चन, इंडिया की ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स में इंडिया की रैंक क्या है? तो ग्लोबल, ये आपका जो है world intellectual property right organisation इसको बोलता है, और इंडिया की कौन सी है? पैंतालीसवीं रैंक है। चलो अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, प्राइम मिनिस्टर ने अर्थक्वेक मेमोरियल, ठीक है, इसको हम क्या बुलाते हैं? स्मृति वन। अगर क्योंकि 26 जनवरी आ, स्मृति, एक सेकेंड, 26 जनवरी 2001 में, ठीक है, आपका भूकंप आया था, तो स्मृति वन प्रधानमंत्री जी ने, और वो भुज में आया था। भुज आपका किसमें पड़ता है? गुजरात में पड़ता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा, आपको बताना है first Indian cricket player to hundred match in all the format. तो सभी फॉर्मेट में खेलने वाले कौन बने हैं? तो ये हमारे विराट कोहली भी हैं, ठीक है। सौ सबसे पहले आपके जो थे जिन्होंने हंड्रेड मैच खेले वो न्यूजीलैंड के थे रॉस टेलर। और अभी ध्यान रखेगा, अभी अंडर 19 हमारा वुमेन्स वर्ल्ड कप चल रहा है और हमने साउथ अफ्रीका को हराया है कल ही। चलो अगला क्वेश्चन, 36 नेशनल गेम आपके कहाँ पर आयोजित किए गए हैं? तो ध्यान रखिएगा आपके ये गुजरात में हुए हैं राष्ट्रीय खेल। ओके, अगला क्वेश्चन, <clears throat> यूनाइटेड किंगडम के छप्पनवें प्रधानमंत्री कौन बने हैं? फिफ्टी सिक्स प्राइम मिनिस्टर कौन बने? तो वो आपके ऋषि सुनक बने हैं। आपसे पूछा जा सकता है कौन से बने हैं, ये तो सभी जानते हैं, छप्पनवें बने हैं। Okay, <clears throat> the government of India, Rajpath को अब किस, अभी राजपथ को हम किस नाम से बुलाएंगे? राजपथ को अब हम कर्तव्य पथ के नाम से बुलाया जाएगा। ओके, चलो अगला क्वेश्चन आने से पहले आपको मैं बता दूं, आप में से जो लोग AGNIVEER VAYU के लिए तैयारी कर रहे हैं, सबसे इंपॉर्टेंट है पचास क्वेश्चन आने हैं आपके, और आपको उसमें से क्या करना है, अपना हंड्रेड परसेंट उसमें स्कोर करना है, तो वो आप प्रैक्टिस से कर सकते हैं। तो आज आप इन कोड को यूज करके वाई वन नाइन वन, इसके साथ ना आपको एस भी लगाना होगा, ठीक है, इसके साथ आपको एस भी लगाना होगा क्योंकि आप लोग स्पेशल हो। तो आप चाहे तो साइंस वाला जो आपका एक्स ग्रुप में आता है, ठीक है, या अदर देन साइंस जो आपका वायु में आता है, या दोनों भी आप ले सकते हो। सभी का प्राइस मात्र मात्र फोर्टी नाइन रुपीज में। इन टेस्ट सीरीज का लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, और साथ ही साथ इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको एक गूगल फॉर्म भी मिलेगा, उस गूगल फॉर्म को जरूर फिल करें, ठीक है। एग्जाम वाले दिन हम आपसे कांटेक्ट करेंगे, तो उस गूगल फॉर्म को आप जरूर फिलअप कर दीजिएगा। अगला क्वेश्चन आने से पहले आप में से काफी लोग CRPF के लिए तैयारी कर रहे होंगे, इसका भी एग्जाम आपका 22 फरवरी से <clears throat> 28 फरवरी अगले महीने है, तो ज्यादा समय नहीं है। तो वाई वन नाइन वन इस कोड को यूज करके आप, ये बैच तो अभी चल रहा है 6 जनवरी से, आप इसको ज्वाइन कर सकते हैं, या फिर आप 20 जनवरी वाला बैच भी ज्वाइन कर सकते हैं जो शुरू होगा। लेकिन मैं चाहूंगा आप इस बैच को ज्वाइन करें क्योंकि ये ऑलरेडी रनिंग में है। ये करते करते टाइम बहुत हो जाएगा क्योंकि 22 तारीख से तो आपका एग्जामिनेशन है ही है। ओके, चलो आगे बढ़ते हैं।
ओके, अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा, यूनेस्को ने आपका कौन सी सिटी को global network of learning cities में आपको ऐड किया गया है? तो जल्द आप बताओ इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। क्वेश्चन नंबर 50 का आंसर बताओ फटाफट। यूनेस्को ने ग्लोबल लर्निंग सिटीज में किसको, कौन कौन सी सिटीज को जोड़ा गया है? ओके बताओ क्या होगा इस क्वेश्चन का आंसर। तो ध्यान रखिएगा वारंगल, ठीक है, वारंगल हो गया आपका, ये साउथ इंडिया के से है, ठीक है। एक सेकंड, कहाँ गया कर्सर? ओके हाँ, तो वारंगल, थिरसुर और नीलंबुर ये आपका ग्लोबल सिटी नेटवर्क में इनको जोड़ा गया है, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, क्वीन एलिजाबेथ, ठीक है, क्वीन एलिजाबेथ जो है सबसे लंबे समय तक शासन करने वाली राजा रही हैं, क्वीन रही हैं 70 साल। तो इनका जो, जो इनका वो है कितने दिन तक का रहा, तो 8 सितंबर 2022 में इनकी डेथ हुई। और इनका जो जन्मदिन है क्वीन एलिजाबेथ का, ठीक है, वो कब मनाया जाता है? आपका अप्रैल में मनाया जाता है। तो इनका जो है आपका 70 साल 10 महीने इनका शासन रहा। अगला question, next chief of United Nation Human Right Council, ये मानव अधिकारों की सबसे बड़ी वो है। ओके, तो ध्यान रखिएगा Volker Turk United Nation Human Right Commission के नए अध्यक्ष बने हैं। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा, आपको बताना है कि आ, फोर मेडल जो आपके रेसलिंग चैंपियनशिप में जीते हैं वो किसने, तो वो किसने जीते हैं? बजरंग पूनिया जी ने, ठीक है। अगला क्वेश्चन, प्रोजेक्ट चीता, चीता लाया गया है और प्रोजेक्ट चीता आपका कौन सी जगह पे लाया गया था? प्रोजेक्ट चीता आपका Kuno national park, Kuno national park आपका कहाँ पे पड़ता है? मध्य प्रदेश में पड़ता है, ठीक है। अगला question, first ever SCO tourism cultural capital, okay, तो ये कौन सी है? एससीओ शंघाई कॉपरेशन इसे कराता है। तो आपको ये बताना है कि शंघाई कॉपरेशन ने कौन सी सिटी को, शंघाई कॉपरेशन ने कौन सी सिटी को टूरिज्म, टूरिज्म और कल्चरल कैपिटल घोषित करा है वर्ष दो हज़ार बाईस और तेईस के लिए? बताओ इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। तो ध्यान रखिएगा हमारे प्रधानमंत्री जी की कॉन्स्टिट्यूएंसी वाराणसी, और वाराणसी में गंगा विलास, ध्यान रखिएगा वाराणसी में एक क्या है, गंगा विलास करके ये अभी तक का विश्व का सबसे बड़ा रिवर क्रूज है। क्या है? विश्व का सबसे बड़ा रिवर क्रूज शुरू करा गया, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा, बिल्कुल हाँ वाराणसी। इंडियन आर्मी, अभी आज आर्मी डे है, पहले ये आर्मी डे आपका कहाँ होता था? दिल्ली में के एम करियप्पा ग्राउंड में होता था, लेकिन इस बार ये पहली बार आपका क्या है, सदर्न कमांड को दिया है। सदर्न कमांड इंडिया की पुणे में है, लेकिन ये कहाँ पे हो रहा है? ये आपका कर्नाटका में हो रहा है। कहाँ पर हो रहा है? कर्नाटका में इसका आयोजन किया जा रहा है, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा। इटली की पहली <clears throat> इटली की पहली महिला प्रधानमंत्री का नाम बताओ। ओके, हम्म, ओके, हाँ जी साहिल सर, आपको दोबारा से रिटर्न देना होता है सर, एक बार रिटर्न दे के ऐसे काम नहीं चलता। जितनी बार आप एग्ज़ाम देंगे उतनी बार ही आप जाएंगे। और फेलियर के बारे में पहले क्यों सोच रहे हो, कोशिश करो पहली बार में ही आप सारे एग्ज़ाम वगैरह निकालो। तो इटली की जो पहली आ, महिला प्रधानमंत्री बनी है, ध्यान रखिएगा ये जो पहली महिला प्रधानमंत्री होती है ना, ये आपसे ज़रूर इसमें क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है। तो ये कौन बनी है? ये बनी है जॉर्जिया मेलोनी। कौन बनी है? जॉर्जिया मेलोनी बनी है। चलो आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, इंडिया के second chief of defence staff कौन बने? जल्दी से बताओ। ओके, मनोज मुकुंद नरवणे, ये तो former chief of defence staff थे। और आपका अनिल चौहान, हरि कुमार या विवेक राम चौधरी। ओके, तो विवेक राम चौधरी तो मेरे ख्याल से इंडियन एयरफोर्स के चीफ हैं, ठीक है। सो ये कौन बने हैं? आपके अनिल चौहान। ओके, चलो अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, नए अटॉर्नी जनरल कौन बने हैं? ठीक है, नए ये महा न्यायवादी भारत के सबसे बड़े विधि अधिकारी होते हैं। तो आपसे पूछा गया है नए अटॉर्नी जनरल कौन बने हैं। सो नए अटॉर्नी जनरल का जो बने हैं वो कौन बने हैं? आर वेंकट रमानी जी बने हैं। अगला क्वेश्चन, दादा साहब फाल्के पुरस्कार बावनवा जो दिया गया है वो कौन सी अदाकारा को दिया गया है? तो वो आपका आशा पारेख, पिछले साल ये मेरे ख्याल से अमिताभ बच्चन जी को दिया गया था। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, <clears throat> पहली यूरोपियन वुमेन, ओके, पहली यूरोपियन वुमेन जो कमांड करेंगी इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन। ये इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन क्या होता है? ये अंतरिक्ष में एक लेबोरेटरी होती है जिसमें आपका अध्ययन किया जाता है स्पेस का। तो ये एक सभी देश के इसमें जाते हैं एस्ट्रोनॉट, चाइना से भी, रशिया से भी और यूएस, ज़्यादातर यूएसए का भी। तो आपको ये बताना है कि कमांड करने वाली पहली महिला कौन है। तो इनका नाम है समांथा क्रिस्टोफर्टी। क्या नाम है इनका? समांथा क्रिस्टोफर्टी। ओके, चलो अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा, भारत का पहला जो लाइट कॉम्बैट हेलीकॉप्टर है उसका नाम क्या है? ये तो आप लोग बता ही देंगे, इसका नाम है प्रचंड। इसी तरीके से एक और है हमारा advance combat helicopter, Republic Day parade में देखिएगा, रुद्रा नाम है इसका। इसका नाम क्या होगा? रुद्रा। ये एडवांस कॉम्बैट हेलीकॉप्टर है। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, national icon of election commission. तो national icon of election commission कौन बने थे?
नीरज चोपड़ा, पंकज त्रिपाठी, अमिताभ बच्चन या पीवी सिंधु? तो कालीन भैया यानी अखंडन त्रिपाठी, पंकज त्रिपाठी, ओके, कालीन भैया मिर्जापुर वाले, ओके। हाँ, अगला क्वेश्चन, सीआरपीएफ में मेरी जो क्लास होती है ना वो आपकी होती है सीआरपीएफ में आ, शाम को साढ़े चार बजे। खैर किसको बीसीसीआई के प्रेसिडेंट बनाया गया है? तो ध्यान रखिएगा रॉजर बिनी बीसीसीआई के प्रेसिडेंट बने हैं, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा, आपको बताना है सीओपी जो है वो कहाँ पे हुई थी? Conference of party COP summit, ये आपकी कहाँ पर आयोजित की गई थी? तो ये आपकी इजिप्ट में थी और यहाँ पर हमारे जो भारत के पर्यावरण मंत्री हैं, ओके, धर्मेंद्र यादव जी, वो गए थे, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा, बड़ा ही बेसिक सा एक क्वेश्चन है। इसमें आपको ये हड़प्पा सिंधु घाटी सभ्यता के स्थल दिए गए हैं, आपको बस जो बताना है कि कौन सा किसने किसकी खोज करी थी, ओके। हम्म, तो जल्दी से बताओ। <clears throat> ओके, सब्जेक्ट का एग्जाम नहीं होगा बेटा, सीआरपीएफ का एग्जाम होगा और वो उसमें आपके सारे क्वेश्चन एक ही बार में आएंगे सभी सब्जेक्ट्स के, ओके। तो जरा बताओ इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। देखो, हड़प्पा की सबसे पहले खोज करी थी दयाराम साहनी ने, चांदूहड़ो की एनजी मजूमदार ने, कालीबंगान की अलमानंद घोष ने और राखलदास बनर्जी ने मोहनजोदड़ो की। तो दो तीन चार, दो तीन चार एक, तो दो तीन चार एक यानी ऑप्शन नंबर डी। और आप में से काफी लोगों ने डी आंसर दिया है, बहुत बढ़िया। चलो अगला क्वेश्चन, सबसे एक्सटेंसिव यानी जिसको सबसे ज्यादा खोदा गया है, या आपसे पूछा जाए कि सबसे बड़ी साइट कौन सी है, तो आपकी सिंधु घाटी सभ्यता की जो सबसे बड़ी साइट है वो कौन सी है? आपकी राखीगढ़ी है। वो कौन सी है? आपकी राखीगढ़ी। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, अब आपको बताना है कि ये जो सिंधु घाटी सभ्यता के स्थल हैं ये कौन सी नदी के किनारे हैं, ओके, कौन सी नदी के, जैसे हड़प्पा कौन सी नदी के किनारे है, मोहनजोदड़ो कौन सी नदी के किनारे है, ये आपको बताना है। तो बताओ इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा? What will be the answer of this question? तो ध्यान रखिएगा आपके ये सभी सही हैं, क्योंकि हड़प्पा रावी नदी के किनारे है, मोहनजोदड़ो सिंधु, और आपका लोथल जो एक नदी निर्मित बंदरगाह था, और आपका घग्गर नदी के किनारे कालीबंगान। तो इस क्वेश्चन का आंसर एक दो तीन होगा, ठीक है, एक दो तीन यानी ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर है। चलो अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा, आपको बताना है उन्नत जल प्रबंधन प्रणाली का आपको कहां से साक्ष्य मिलते हैं, धोलावीरा, लोथल या आलमगीर। तो देखो नालियां जो पाई गई हैं वो कालीबंगान में पाई गई हैं, ठीक है। तो वाटर मैनेजमेंट सिस्टम जो होता है वाटर को स्टोर करना, तो वो धोलावीरा, ये आपका कच्छ में पड़ता है, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए। अगला क्वेश्चन, सिंधु घाटी सभ्यता के लोगों को किसका ज्ञान नहीं था? क्योंकि सिंधु घाटी सभ्यता एक कांस्य युगीन सभ्यता थी, तो उन्हें लोहे का ज्ञान नहीं था, उन्हें लोहे का ज्ञान नहीं था। चलो अब ये वैदिक काल पे आधारित क्वेश्चन है, आपको बताना है कि आ, आपका <clears throat> जो वेद है, ठीक है, आ, आपके ये वेद हैं, सॉरी वैदिक काल में आर्य का मतलब क्या होता था, ठीक है, आर्य शब्द का मतलब क्या होता था ये बताना है आपको। आर्य शब्द का मतलब क्या होता था, जल्दी से बताओ इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। आर्य का शब्द का मतलब होता था आपका हीरो, ठीक है, हीरो या वॉरियर, सुपीरियर, श्रेष्ठ, तो ध्यान रखिएगा श्रेष्ठ। ओके, चलो अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर ये रहा। अब बताइएगा इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। आ, वैदित्रीय, प्रथम जो तीन वेद हैं, ऋग्वेद, यजुर्वेद और सामवेद, इनको वैदित्रीय बोला जाता है क्योंकि अथर्ववेद पूरी तरीके से डिफरेंट है। अथर्ववेद आपका तंत्र मंत्र से संबंधित है। ओके, बिल्कुल। भारतीय संगीत का आदि ग्रंथ किसे कहा जाता है? तो सामवेद को कहा जाता है, क्योंकि इसमें मंत्रों का उच्चारण जो सारे गामा पा धा नी सा है ना, वो आपका सामवेद में ही दिया गया है। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर, शूद्र जो वर्ण व्यवस्था है वो ऋग्वेद के दसवें मंडल से हमें प्राप्त होती है। कौन से मंडल से प्राप्त होती है? ऋग्वेद के दसवें मंडल से हमें प्राप्त होती है। वेदों को अपुरुषीय कहा जाता है, इनको श्रुति भी कहा जाता है क्योंकि ये लिखे नहीं गई हैं, भगवान ने बताए हैं, तो इसी वजह से इनको क्या बुलाया जाता है? अपुरुषीय, क्योंकि ये भगवान ने इनकी रचना करी है। ओके, अब कौन सा वेद किससे संबंधित है? तो ध्यान रखिएगा, आप लोगों को ये पता भी होगा कि ऋग्वेद में तो मंत्र दिए गए हैं, ठीक है, यजुर्वेद में या से यजुर या से यज्ञ करने की विधि बता रखी है। सामवेद आपका म्यूजिक से रिलेटेड है और अथर्ववेद आपका तंत्र मंत्र स्रोत यानी ब्लैक मैजिक से संबंधित है। सो, इस प्रश्न का उत्तर जो होगा वो आपका क्या होगा? वो होगा आपका three one two four, three one two four यानी आपका ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर होगा। चलिए अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा, ऋग्वेद के तीसरे मंडल में, ठीक है, ऋग्वेद के जो आपका तीसरा मंडल है उसमें आपका क्या दे रखा, उसमें आपका गायत्री मंत्र दिया गया। क्या दिया गया है? गायत्री मंत्र। और गायत्री मंत्र किसको समर्पित है? गायत्री मंत्र आपका सवित्तर देव को समर्पित है। किसको समर्पित है? ओके, सवित्तर देव को समर्पित है। चलो अगला क्वेश्चन, विश्व का सबसे पहला गणराज्य कौन सा था? ओके, गणराज्य का मतलब है, अगर जैसे कहते हैं ना भारत सबसे बड़ी डेमोक्रेसी के साथ साथ एक तरीके से कहा जाए तो भारत विश्व का सबसे पुरानी डेमोक्रेसी भी है। 2500 साल पहले हमारे यहाँ डेमोक्रेसी लोकतंत्र होता था और वो आपका वज्जी महाजनपद में होता था। किसमें होता था? वज्जी। ये एनडीए का क्वेश्चन है, ध्यान रखिएगा। ओके, महावीर स्वामी जी का जन्म कौन सी जगह पे हुआ था? भाई लुम्बिनी में तो आपका गौतम बुद्ध का जन्म हुआ था और कुशीनगर में गौतम बुद्ध के का निर्वाण प्राप्त हुआ था और कुंदग्राम में महावीर स्वामी का जन्म हुआ था और पवापुरी में उनको निर्वाण प्राप्त हुआ था। ठीक है, अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, ये आपका जो है कि बिंबसार, काल अशोक, महापद्मनंद और बिंदुसार, ये शासक जो है कौन से वंश से संबंधित हैं? तो अगर आप यहाँ पर देखो तो बिंबसार जो है आपका वो आपका हर्यक वंश से था, काल अशोक आपका शिशुनाग वंश से था, महापद्मनंद नंद वंश से था और बिंदुसार अशोक के फादर थे, ये आपके मौर्य वंश से थे। तो इस क्वेश्चन का आंसर एक चार दो तीन होगा, एक चार दो तीन यानी ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर होगा। चलो अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा। अशोक, कनिष्क, अजातशत्रु, काल अशोक, इन्होंने बौद्ध संगीति कराई थी, बुद्धिस्ट काउंसिल कराई थी। तो आपको बताना है कि कौन सी बौद्ध संगीति कब हुई थी, जल्दी से बताएं। ओके कोई बात नहीं, शहनाज बेगम, साहिल राउत, सभी को जय हिंद। तो ध्यान रखिएगा, अशोक ने आपकी देखो सबसे पहले बौद्ध संगीति अजातशत्रु ने कराई थी, ठीक है। अजातशत्रु ने कहाँ पे कराई थी? आपका राजगीर में। उसके बाद दूसरी बौद्ध संगीति कालाशोक ने कराई थी, कालाशोक ने कहाँ कराई थी? वैशाली में। तीसरी आपकी अशोक ने कराई थी, अशोक ने कहाँ कराई थी? पाटलिपुत्र। और चौथी बौद्ध संगीति कनिष्क ने कराई थी, वो कहाँ कराई थी? कश्मीर में। तो इस क्वेश्चन का आंसर टू थ्री फोर वन होगा, यानी आपका ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर होगा। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर होगा। चलो आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। कौटिल्य, जो चाणक्य के नाम से हम जिन्हें जानते हैं, कौटिल्य ने जो बुक लिखी थी अर्थशास्त्र, वो किस पे संबंधित है? ध्यान रखेगा राजनीति पे। नाम अर्थशास्त्र है लेकिन राजनीति पे संबंधित है। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर ये रहा। यह पहला चीनी यात्री था जो भारत आया था। ये कब आया था? आपका आया था तीन सौ निन्यानवे ईस्वी में आया था। और उस समय चंद्रगुप्त विक्रमादित्य, चंद्रगुप्त विक्रमादित्य का जो काल है ना, उसको स्वर्ण काल बोला जाता है, ठीक है, स्वर्ण काल, जब भारत को सोने की चिड़िया कहा जाता था। इनका तीन सौ पिछहत्तर से लेके चार सौ पंद्रह तक इन्होंने कहा। कालिदास, जिनको शेक्सपियर ऑफ इंडिया बोला जाता है, कालिदास इन्हीं के समय में थे। इनसे पहले इनके जो पिता थे तीन सौ पैंतीस से तीन सौ पिछहत्तर तक, ठीक है, तीन सौ पैंतीस से तीन सौ पिछहत्तर तक वो समुद्रगुप्त हैं। और इनको भाई नेपोलियन बुलाया जाता है, नेपोलियन, ठीक है, नेपोलियन ऑफ इंडिया इनको बुलाया जाता है। और ध्यान रखिएगा श्रीगुप्त जो थे ये आपके फाउंडर हैं, किसके फाउंडर यानी संस्थापक हैं गुप्त वंश के, किसके? गुप्त वंश के संस्थापक हैं। ओके, हाँ, विष्णुगुप्त भी कहते हैं। लिच्छवी दोहित्र के नाम से समुद्रगुप्त को ही बुलाया जाता है क्योंकि ये लिच्छवियों का वंशज भी था। ओके, इनकी माताजी एक लिच्छवी क्षत्राणी थी। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, वर्धन डायनेस्टी। वर्धन डायनेस्टी जो कि जो स्थापना है वो प्रभाकर वर्धन ने करी थी और इसका जो सबसे प्रसिद्ध शासक रहा था वो हर्षवर्धन, जो उसे हम द्वितीय अशोक भी बोलते हैं या अंतिम बौद्ध शासक भी बोलते हैं। तो अंतिम बौद्ध शासक या द्वितीय अशोक, द्वितीय अशोक किसको बोला जाता है? आपका हर्षवर्धन। इसको शिला आदित्य के नाम से भी जाना जाता है। किस नाम से जाना जाता है? शिला आदित्य के नाम से भी इसको जाना जाता है। चलो अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा। आ, अंतिम बौद्ध शासक कौन था? ओके, अंतिम बौद्ध शासक तो वो आपका हर्षवर्धन ही था। ओके, चलो अगला क्वेश्चन, हर्षचरित्र किसने लिखी है? तो हर्षचरित्र बाणभट्ट ने लिखी है, ठीक है, ये हर्षवर्धन का दरबारी था, ठीक है। अगला क्वेश्चन, हर्षवर्धन के समय में देखो एच से हर्ष, एच से हुनसांग, ठीक है, तो अगर आपसे पूछा जाए हुनसांग कब आया था भारत में, तो छह सौ उनतीस ईस्वी में आया था। कब आया था? छह सौ उनतीस ईस्वी में। अगला क्वेश्चन, भारत पर सबसे पहला आक्रमण जो था वो अरबों ने करा था, मोहम्मद बिन कासिम ने, और ये किस पे करा था? जो आज की डेट में जो सिंध के राजा हुआ करते थे, आज की डेट में सिंध पड़ता है ना पाकिस्तान में, वहाँ के राजा दाहिर, उनके अगर कर रहे थे, ठीक है। करंट अफेयर्स आता है, वैसे वायु ग्रुप में आपके आठ क्वेश्चन आएंगे, जीके के ज्यादा नहीं आएंगे, पांच से आठ क्वेश्चन होते हैं, अब बहुत ही इजी होते हैं, ठीक है। तो आपका जो सत्रह बार भारत पर आक्रमण करा था ये महमूद गजनवी ने, इसका सो सबसे इंपॉर्टेंट था वो सोमनाथ मंदिर पे था, जो इसका सोलवा आक्रमण था, इसने सोमनाथ मंदिर को ध्वस्त कर दिया था। तरायण की जो पहली लड़ाई थी जिसमें पृथ्वीराज चौहान जी ने मोहम्मद गौरी को हराया था, वो ग्यारह सौ इक्यानवे में हुई थी। फिर बानवे में दूसरी लड़ाई में वो हार गए थे। अगला क्वेश्चन, चौगान खेलते समय चौगान खेलते समय किस शासक की मृत्यु हो गई थी? तो दिल्ली सल्तनत का संस्थापक कुतुबुद्दीन ऐबक, इसने कुतुब मीनार का निर्माण भी शुरू करा था, इसकी मृत्यु हो गई थी घोड़े से गिर जाने के कारण। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा, आपको बताना है कि कौन सा वंश, देखो दिल्ली सल्तनत जो है आपका बारह सौ छह से लेके आपका पंद्रह सौ छब्बीस तक है, ठीक है, दिल्ली सल्तनत काल हम इसे बोलते हैं। तो दिल्ली सल्तनत काल में आपसे पूछा गया है कि आपका कौन सा वंश कब आया। तो देखो सबसे पहले आपका स्लेव डायनेस्टी थी, ठीक है, स्लेव डायनेस्टी के बाद आपकी खिलजी डायनेस्टी आई, खिलजी डायनेस्टी के बाद तुगलक, तुगलक के बाद सैयद, और सैयद के बाद आपकी लोधी वंश। तो इस क्वेश्चन का आंसर होना चाहिए आ, वन, ठीक है, वन, इसका आंसर होना चाहिए आपका वन टू फाइव, ठीक है, one two five four three, यानी ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर है। ओके, हाँ बिल्कुल। चलो अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, जो ऐसा कौन सा शासक था जिसने राजशाही को वंशानुगत बनाने का नियम निकाला था? तो वो था आपका बलबन, ठीक है, और इसने लौह रक्त नीति भी अपनाई थी, ठीक है, गयासुद्दीन बलबन। सबसे ज्यादा जो मंगोल आक्रमण हुए हैं वो ध्यान रखिएगा अलाउद्दीन खिलजी के समय हुए हैं। सबसे ज्यादा मंगोल आक्रमण आपके किसके समय हुए हैं? अलाउद्दीन खिलजी के समय हुए हैं, ठीक है। आ, जो अलाउद्दीन खिलजी है ना, इसे सिकंदर सानी भी बोला जाता है, यानी जिसका मतलब होता है सेकंड अलेक्जेंडर। तो अलाउद्दीन खिलजी, क्योंकि इसने दक्षिण भारत पर भी जीता था और रामेश्वरम तक इसने जीत लिया था। ओके, अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, कुतुब मीनार का जो पांचवी मंजिल, एनडीए का क्वेश्चन है ये, ये किसने बनवाई थी? ये आपके फिरोज शाह तुगलक ने बनवाई थी। किसने बनवाई थी? फिरोज शाह तुगलक ने। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आने से पहले ये देख लीजिएगा, आप में से जो लोग AGNIVEER VAYU के लिए तैयारी कर रहे हैं तो अब आप लोगों को ना ज़्यादा से ज़्यादा टेस्ट देना है, चाहे आप एक्स ग्रुप की कर रहे हो, चाहे आप वाई ग्रुप की कर रहे हो, चाहे आप एक्स और वाई दोनों ग्रुप की कर रहे हो। तो ध्यान रखेगा, Y one nine one S code use करके आप मात्र उनतालीस रुपये में ये टेस्ट सीरीज ले सकते हैं और ढेर सारी प्रैक्टिस करो, क्योंकि अब आपका पेपर आज है पंद्रह तारीख, तीन तारीख के बाद आपका एग्जाम है। ओके, तो ये चीज़, हाँ आर्मी में भी अब पहले एग्जाम कर दिया गया है। और अगर आप CRPF की तैयारी कर रहे हैं, इसका भी एग्जाम आपका बाईस से अट्ठाईस फरवरी को है, तो आप Y one nine one code use करके मात्र सोलह सौ नौ रुपये में इन दो बैचेस को ले सकते हैं। ये बैच आपका बीस जनवरी से शुरू होगा, लेकिन मैं चाहता हूँ आप ये छः जनवरी वाला ले। इसमें आपको डेली को पढ़ाया जाता है, क्वेश्चन प्रैक्टिस करने को दिए जाते हैं और साथ ही साथ आपको इसमें CURRENT AFFAIRS भी मैं आपको देता हूँ। ओके, चलो आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे, अभी नेवी एसएसआर का भी आपका आएगा बैच, तो वो आपको बताएंगे। अभी ध्यान रखते हैं, आगरा शहर मुगलों की राजधानी रही है, क्योंकि बाबर ने किसको हराया था? सिकंदर लोधी को हराया था, सॉरी इब्राहिम लोधी को हराया था। और सिकंदर लोधी ने आपका पंद्रह सौ चार में आगरा शहर की स्थापना करी थी। ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं। पंद्रह और नेवी का एग्जाम भी आप ध्यान रखिएगा, अभी उसकी डेट तो नहीं आई, लेकिन हाँ उनकी जो ट्रेनिंग है ना वो मई से स्टार्ट है। ठीक है, अभी हमारे कुछ स्टूडेंट्स हैं जो अभी I N S Chilka में ट्रेनिंग कर रहे हैं, लड़कियां हैं उसमें, कमाल की बात है, तीन लड़कियां हैं, मुस्कान सोलंकी एक नाम है, और काफ़ी मतलब बड़ा, इतनी कम उम्र में नेवी में जाना एक बहुत प्राउड वाली बात है। तो आप में से जो कर रहे हैं ना, बिलीव करो, आप वो कर सकते हो। आपको बस अपने आप में बिलीव करना है, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है, अपने आप में बिलीव रखो, आप कर सकते हो, तो डेफिनेटली आप उसे कर जाओगे। और नेवी का एग्ज़ाम भी आप फरवरी मार्च में आप देखिएगा हो जाएगा। और जिनका एयरफोर्स का एग्ज़ाम है अट्ठारह जनवरी से, भाई इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में गूगल फॉर्म होगा, उसको ज़रूर आपको फिलअप करना है। ओके, हम्म, ये आपके लिए तो ज़्यादा है क्योंकि आपका नेवी में पच्चीस क्वेश्चन आते हैं जनरल नॉलेज के। चलो, तो पंद्रह सौ छब्बीस में बाबर ने लोधी वंश के अंतिम शासक इब्राहिम लोधी को हराया था और मुगल साम्राज्य का ओके, मुगल साम्राज्य का नींव रखी थी, ठीक है। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। तुगलक बाबर भारत में ऐसा पहला व्यक्ति था जिसने भारत में सबसे पहले बारूद का यूज करा था, और वो उसने कौन से उसमें यूज करा था? आपका पानीपत की पहली लड़ाई, ये हुई थी 21 अप्रैल, ठीक है, 21 अप्रैल 1526 को पानीपत की पहली लड़ाई, और उसमें बाबर ने पहली बार बारूद का भी उपयोग करा था, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। अभी आप क्वेश्चन कर लीजिए, वायु के लिए भी इंपॉर्टेंट है और नेवी एसएसआर और एमआर के लिए भी इंपॉर्टेंट है। बाबरनामा जो थी बाबर ने लिखी थी और इसने चटकई तुर्की में लिखी थी। एक्चुअली में इसकी जो आत्मकथा है उसका नाम है तुजुक ए बाबरी। क्या नाम है उसका? तुजुक ए बाबरी नाम है उसका, ठीक है, तुजुक ए बाबरी। चलो अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा। निम्न पुस्तक मुगल घराने की शाही महिला ने, तो हुमायूं नामा है वो हुमायूं की बहन गुलबदन बेगम ने लिखी थी, ठीक है, बिल्कुल बिल्कुल, हाँ आपने सही बताया। श्रुति कुमारी 1556 में अकबर की तरफ से बैरम खान ने सेकंड पानीपत की बैटल, और फिर अहमद शाह अब्दाली और मराठों के बीच में 1761 में आपकी थर्ड पानीपत की लड़ाई हुई थी। निम्नलिखित में से कौन सा हुमायूं, हुमायूं ने दिल्ली में ही एक सिटी बनाई थी जिसको दीन पनाह हम बुलाते थे, ठीक है, जिसे हम दीन पनाह के नाम से बुलाते हैं। अच्छा, ग्रैंड ट्रंक रोड, ये ग्रैंड ट्रंक रोड ना बांग्लादेश से पेशावर तक जाती थी और इसको बुलाया जाता था सड़क ए आजम, इसको बुलाया जाता था। क्या बुलाया जाता था? सड़क ए आजम इसको बुलाया जाता था। और ये शेरशाह सूरी ने बनवाई थी। किसने बनवाई थी? शेरशाह सूरी ने। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। चलो अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर। निम्नलिखित में किसे मध्यकालीन भारत में प्रशासन का जनक कहा जाता है, यानी मेडिवल इंडिया में फादर ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन। भाई थाना जो है, कोतवाली, वकील, रुपया जो है, ये सब किसने करी थी? भाई ये शेरशाह सूरी ने ही तो करवाए थे, ठीक है, शेरशाह सूरी, ओके। और इसने शेरशाह का टाइटल लिया था जब इसने हुमायूं को हराया था। अकबर ने 1572 में गुजरात पर विजय प्राप्त करी थी, 1572 में गुजरात पर विजय प्राप्त करी थी। और ध्यान रखिएगा इसने तभी आपका क्या बनवाया था, फतेहपुर सीकरी में बुलंद दरवाजा। और गुजरात विजय के समय अक्सर एक क्वेश्चन पूछा जाता, अकबर ने एक तो पहली बार सागर को देखा था और पहली बार ही उसने यूरोपियंस को भी देखा था, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन आप इसका, आन ए अकबरी, ये अकबर की आत्मकथा है और इसको लिखने वाले व्यक्ति का नाम है अबू फजल। आन ए अकबरी और अकबर नामा दो पुस्तकें लिखी थी, मतलब अकबर के बारे में इतनी सारी चीजें दो बुक्स में लिखी गई थी। अगला क्वेश्चन आपके इसके, मुगल चित्रकारी किसके शासनकाल में अपने चरम स्थान पे थी? तो ध्यान रखिएगा मुगल चित्रकारी जहांगीर के शासनकाल में अपने चरम स्थान पर थी। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा, अकबर के समय में महाभारत का फारसी में अनुवाद किया गया था और इसको रजनमा के नाम से जाना जाता है। किस नाम से जाना जाता है? रजनमा के नाम से जाना जाता है। अकबर ने पंद्रह में एक नया धर्म शुरू करा था जिसको दीने इलाही के नाम से जाना जाता था, ठीक है। और इसको केवल बीरबल ने ही अपनाया था और किसने नहीं अपनाया था। अगर आपको सेशन अच्छा लग रहा हो तो सेशन को लाइक जरूर करिएगा। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, <clears throat> बाबर ने 1527 में, ठीक है, राणा सांगा जी के विरुद्ध लड़ाई लड़ी थी और इसको इन्होंने एक धार्मिक युद्ध बनाया था, जिहाद का नारा दिया था, खुद को गाजी की उपाधि दी थी वगैरह वगैरह ये चीज। रामचरितमानस तुलसीदास जी ने, ठीक है, जो आपका लिखा है रामचरितमानस तुलसीदास जी ने जो लिखी है वो अकबर के शासनकाल में लिखी है, क्योंकि और किसी के शासनकाल में ये नहीं लिखी गई है। ओके, शेरशाह ने जो शेरशाह की उपाधि ली थी, शेर खान नाम था, बाद में इसने चौसा के युद्ध में, ये चौसा का युद्ध 1539 में हुआ था, हुमायूं को हरा के इसने शेरशाह का टाइटल लिया था। ओके, और अब ये आपका मॉडर्न हिस्ट्री, कार्टेल सिस्टम, इसे ब्लू वाटर पॉलिसी भी बोलते हैं, ठीक है, नीला जल नीति भी बोलते हैं इसको। क्या बोलते हैं? नीला जल, ठीक है, नीति इसको बोला जाता है, कार्टेल सिस्टम। तो ये आपका जो भारत में पहला पुर्तगाली गवर्नर था अल्मीडा, उसने इसको लागू करा था। चलो ओके, 1510 में ध्यान रखिएगा, जो पुर्तगाली हैं भारत में सबसे पहले आए हैं और भारत में सबसे बाद में गए हैं। पुर्तगाली जो है भारत में सबसे पहले आए हैं और भारत में सबसे बाद में गए हैं, तो ध्यान रखिएगा। ये अल्फांसो अल्बुर्क है ना, इसने बीजापुर के शासक यूसुफ आदिल शाह से गोवा को जीत लिया था। चलो अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा। निम्नलिखित में से पहला अंग्रेज व्यक्ति जो व्यापार के उद्देश्य भूमि के रास्ते भारत आया था, ध्यान रखिएगा भूमि। वैसे तो कैप्टन विलियम हॉकिंस 1608 में आया था, लेकिन ये सागर के रास्ते आया था और इस क्वेश्चन का आंसर जॉन मिडल हॉल है जो भूमि के रास्ते आया था। चलो अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे, कैप्टन विलियम हॉकिंस जहांगीर के दरबार में कब आया था? सन 1608 में आया था। कब आया था? सन 1608 में आया था। अगला क्वेश्चन, प्लासी का युद्ध, ये एक बहुत ही निर्णायक लड़ाई थी। प्लासी का युद्ध जो है आपसे एग्जाम में बस ईयर ही पूछेगा, 23 जून सत्रह सौ सत्तावन को हुआ थी और इसके बाद अप्रत्यक्ष तौर पर इनडायरेक्टली अंग्रेजों ने बंगाल पर अपना कंट्रोल कर लिया था, सिराजुद्दौला को हराया था। ओके, <clears throat> 22 अक्टूबर सत्रह सौ चौंसठ में अंग्रेजों ने बंगाल को पूरा प्रत्यक्ष तरीके से अपने कंट्रोल में ले लिया था और इसमें हेक्टर मुनरो थे, क्योंकि इस बक्सर के युद्ध में मुगल, अवध और मुगल शासक शाह आलम, अवध के नवाब शुजाउद्दौला और नवाब ऑफ बंगाल, ओके, आ, इनका नवाब बंगाल का ना मीर कासिम, इन सबको बिल्कुल एक साथ हरा दिया था। चलो अगला क्वेश्चन, गवर्नर जनरल में 1772 में कौन बना था भाई? वो बंगाल का पहला गवर्नर जनरल वॉरेन हेस्टिंग, ये बंगाल का पहला गवर्नर जनरल था। फिर टीपू सुल्तान की जो मृत्यु हुई थी वो चौथे एंग्लो मैसूर युद्ध में हुई थी। टीपू सुल्तान का कहना था कि डर डर के जीने से एक दिन शेर की तरह मरना ज़्यादा बेहतर होता है। ओके, प्रथम आंग्ल सिख युद्ध के बाद 1846 में आपकी कौन सी हुई थी? ट्रीटी ऑफ लाहौर, और फिर ट्रीटी ऑफ अमृतसर 1848 में हुई थी और पंजाब को पर ब्रिटिशर्स ने कब्जा कर लिया था। यहाँ पर ट्रीटी ऑफ लाहौर इसका आंसर होगा दो। और ये जो कोहिनूर हीरा है ना वो 1848 में भारत से। ओके, ये क्वेश्चन नहीं आएंगे, ये क्वेश्चन छोड़ दो, ये आधुनिक भारत के इतिहास से रिलेटेड है, ये आपके इसमें नहीं आएंगे। चलो ये क्वेश्चन आपको आना चाहिए, ठीक है, इस क्वेश्चन का आंसर दीजिए फटाफट। इन क्वेश्चन को छोड़ो, वो थोड़े टफ थे क्वेश्चन, अब इन क्वेश्चन का आंसर दो। Chauri Chaura, Morley Minto reform, Dandi march, इन सब के बारे में तो आपने सुना होगा, बताओ श्रुति कुमारी। हाँ, मेरे चश्मे का नंबर क्या है? मेरा चश्मा ये एक्चुअली नंबर का नहीं है, ये आपका ब्लू कट वाला है, क्योंकि बहुत रोशनी में खड़ा रहता हूँ तो आंखों में दर्द जलन होने से और आंखों को प्रोटेक्शन के लिए ये एंटी ग्लेयर ग्लासेस हैं। ओके चल ठीक है फैसल अहमद साहब, चलो अब इस क्वेश्चन का आंसर दीजिए। चश्मे का नंबर तो पूछ लिया आपने, बताओ भाई इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। तो ध्यान रखिएगा इस क्वेश्चन का आंसर देखो, चौरी चौरा आपका 1922 में हुआ था, मोर्ले मिंटो 1909 में आया था, ये 1930 में हुई थी और ये 1919 में हुई थी। तो इस क्वेश्चन का आंसर टू फोर, ठीक है, वन थ्री होगा, two four one three, option number B. चलो अगला क्वेश्चन, गांधी जी ने एक वर्ष में स्वराज का नारा कब दिया था? तो वो नॉन कॉपरेशन मूवमेंट 1920 से 1922 तक हुई थी। नॉन कॉपरेशन मूवमेंट 1920 से 1922 तक हुई थी, ठीक है। चलो अब बताओ इस क्वेश्चन का आंसर। हम्म, ओके, अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे, महात्मा गांधी जी ने सबसे पहले सत्याग्रह कब किया था? महात्मा गांधी जी ने सबसे पहले सत्याग्रह 1917 में किया था। कब किया था? 1917, और तभी इनको महात्मा की उपाधि दी गई थी। चलो अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे, असहयोग आंदोलन क्यों गांधी जी ने बंद करा था? क्योंकि उसमें हिंसा हो गई थी चौरी चौरा में, ठीक है, और गांधी जी अहिंसा, हिंसा के बिल्कुल खिलाफ थे, इस वजह से उनको, इन्होंने ये असहयोग आंदोलन को वापस ले लिया था। अगला क्वेश्चन, सॉल्ट सत्याग्रह जिसको हम दांडी मार्च या सविनय अनवज्ञा आंदोलन भी बोलते हैं, कब हुई थी? 1930 में हुई थी। ये कब हुई थी आपकी? 1930 में। चलो अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे, गांधी इरविन समझौता आपका कब हुआ था? गांधी इरविन समझौता आपका कब हुआ था? तो गांधी इरविन समझौता आपका असहयोग आंदोलन के बाद हुआ था, ठीक है। तो ये आपका सिविल डिसोबीडिएंट मूवमेंट्स, क्योंकि गांधी इरविन समझौता आपका 1931 में होता और सिविल डिसोबीडिएंट मूवमेंट जिसे दांडी मार्च या सॉल्ट सत्याग्रह भी बोलते हैं, ये आपका 1930 में हुई थी। ओके, <clears throat> गांधी जी पहली बार भूख हड़ताल पर जो बैठे थे वो आपका अहमदाबाद मिल आंदोलन, या पहली बार उन्होंने विरोध, भूख हड़ताल को विरोध का जो जरिया बनाया था वो अहमदाबाद मिल आंदोलन में। जब भारत आजाद हुआ था 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को, उस समय गांधी जी, ठीक है, हिंदू मुस्लिम दंगों को शांत कर रहे थे कलकत्ता में, क्योंकि पाकिस्तान बनाने के लिए जो सबसे ज्यादा एफर्ट करा था वो बंगाली मुस्लिम्स ने करा था, बाद में हमने ही उन्हें बचाया था और बांग्लादेश बनवाया था। अगला क्वेश्चन आपके, गांधी जी कौन से गोल गोलमेज सम्मेलन में इंग्लैंड गए थे? तो गांधी जी आपका द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में 1931 में इंग्लैंड गए थे, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, गांधी जी के साथ चंपारण सत्याग्रह जो गांधी जी ने सबसे पहले करा था, उसमें उनके साथ कौन था? तो उनके साथ थे राजेंद्र प्रसाद जी और अनुग्रह नारायण सिंह जी, ठीक है। अगला क्वेश्चन, महात्मा गांधी जी ने हिंद स्वराज, ये इनकी बुक है my experiment with truth Hind Swaraj, तो ये उन्होंने इंग्लैंड से साउथ अफ्रीका जाते वक्त ये वो बुक लिखी थी। चलो अगला क्वेश्चन, गांधी जी ने वर्किंग क्लास को कौन से आंदोलन में लिया था? तो वो अहमदाबाद मेल आंदोलन जो 1918 में हुआ था, जिसमें वो पहली बार भूख हड़ताल पर बैठे थे। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे, हिंद स्वराज के लेखक कौन है? तो महात्मा गांधी है। इसी तरीके के आपके क्वेश्चन आएंगे आपको एग्जाम में। ओके, फीनिक्स, गांधी जी ने फीनिक्स फार्म और टॉलस्टॉय फार्म दक्षिण अफ्रीका में क्या करे थे? स्थापित करे थे, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर कि <clears throat> कांग्रेस वर्किंग कमेटी ने सिविल डिसोबीडिएंट मूवमेंट, तो उन्नीस सौ उनतीस का जो सत्र है पूर्ण स्वराज्य, वो लाहौर में हुआ था ना, वहीं पर ही तो बात की गई थी कि अब हम सिविल डिसोबीडिएंट मूवमेंट को शुरू करेंगे। ओके, चलो इस क्वेश्चन का देखो CDS का एग्जाम का क्वेश्चन है, देखते हैं आप में से का आंसर कौन देगा, और ज्यादातर लोग ना इस क्वेश्चन का आंसर गलत दे देते हैं। ओके, हम्म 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 ज्यादातर लोग ना इस क्वेश्चन का आंसर गलत कर देते हैं। इस क्वेश्चन का आंसर मैं चाहता हूं आप लोग बताएं, इकतीसवें क्वेश्चन का आंसर।
डी। भाई कानपुर में तो थे, कानपुर में कौन थे? नाना साहब थे कानपुर में। दिल्ली में बहादुर शाह जफर थे। अयोध्या में, अयोध्या फैजाबाद को बुलाया जाता था। पहले फैजा फैजाबाद में आपके कौन थे? मौलवी अजीमुल्ला। आगरा में तो विरोध नहीं हुआ था ना, ऑप्शन नंबर बी होगा इसका आंसर। अनुज सर के चेले ने, अंकुल ने इसका आंसर सही दिया, अंकुल ने सही दिया बिल्कुल। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर। अब ये कांग्रेस के सत्र हैं, तो अठारह सौ छियानवे का जो कांग्रेस का सत्र है ना, इसमें वंदे मातरम गाया गया था और ये कहाँ पे हुआ था? कलकत्ता में हुआ था, ठीक है। तो ये इसका आंसर होगा। इसमें दादा भाई नौरोजी बने थे, इसमें पहले मुस्लिम प्रेसिडेंट बदरुद्दीन तैयब जी और इसमें पहले इंग्लिश प्रेसिडेंट जॉर्ज यूल बने थे, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर। <clears throat> अब अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बाद, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बाद क्या क्या हुआ? रानी लक्ष्मीबाई वीर गति को प्राप्त हुई, तात्या टोपे को फांसी ग्वालियर में थे, फांसी चढ़ा दी गई, नाना साहब नेपाल भाग गए थे और बहादुर शाह जफर रंगून उनको जेल में डाल दिया था, उनका मकबरा भी रंगून में, आखिरी मुगल एम्परर थे। तो इस क्वेश्चन का आंसर देखें तो इसका आंसर होगा फोर थ्री, ठीक है, फोर थ्री टू वन होगा इसका आंसर, यानी ऑप्शन नंबर बी। एक चीज और ध्यान रखिएगा, <clears throat> फंडामेंटल राइट्स की बात तो ध्यान रखिएगा, कल भी मैंने आपको CRPF की मैराथन में बताया, 1931 का कराची का सत्र था और सरदार पटेल इसमें अध्यक्ष थे। कौन थे इसमें अध्यक्ष? सरदार पटेल इसमें अध्यक्ष थे। चलो आगे बढ़ते हैं। हम्म बिल्कुल। आ, कौन से वंदे मातरम, कौन से मूवमेंट में वंदे मातरम को कौन से मूवमेंट में अपनाया गया? तो वो पार्टीशन ऑफ बंगाल। वंदे मातरम आपका अठारह सौ बयासी में बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय ने लिखा था। बंकिम चंद्र चैटर्जी भी बोलते हैं, चट्टोपाध्याय और चैटर्जी दोनों सेम सेम होते हैं। ओके, कौन कभी भी कांग्रेस के अध्यक्ष नहीं बने? तो भारतीय अशांति के जनक, ठीक है, बाल गंगाधर तिलक, ये कभी भी आपका भारत कांग्रेस के अध्यक्ष नहीं बने थे, ठीक है। भारत में स्थानीय स्वशासन का जनक किसको कहा जाता है? जल्दी से बताओ, भारत में स्थानीय स्वशासन का जनक किसको कहा जाता है? ठीक है, जल्दी से बताओ, भारत में स्थानीय स्वशासन का जनक किसको कहा जाता है? ओके, फटाफट जल्दी से बताओ, भारत में स्थानीय स्वशासन का जनक किसको कहा जाता है? ओके, और ये सबसे पॉपुलर भी थे, ऑप्शन नंबर डी, हाँ बिल्कुल, क्योंकि ये म्युनिसिपैलिटी एक्ट लाए थे अठारह सौ बयासी में। अब एक ये क्वेश्चन है, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में किसने किस आंदोलन को कहाँ पर दबाया था, उससे रिलेटेड है। तो जैसे ह्यूज रोज है ना, ये आपका रानी लक्ष्मीबाई के अगेंस्ट लड़ा था और इसने कहा था पूरे आंदोलन में एक ही योद्धा था जिनका नाम था रानी लक्ष्मीबाई, और जेम्स ऑट्रम आपका दिल्ली में थे, ठीक है। खैर ये क्वेश्चन का आंसर जो होगा आपका आ, इसका आंसर होगा वन टू फोर थ्री होगा। इसका आंसर क्या होगा, वन टू फोर थ्री। यहाँ पर अगर आप देखो John Nicholson, Lucknow, Campbell, Hughes Rose, Outram, तो इस तरीके से आपका होगा वन टू फोर। इस क्वेश्चन का आंसर आपका निकलसन दिल्ली में था। ओके, निकलसन दिल्ली में था, तो इसका आंसर ऑप्शन नंबर सी होगा, ठीक है। क्या होगा, ऑप्शन नंबर सी। ये डेटा आपको मिल जाएगा, आप इसमें देख लीजिएगा। और CRPF का बैच जरूर ज्वाइन करें और इसमें आपको हंड्रेड परसेंट इस तरीके से प्रिपेयर कराएगा कि आप एग्जाम एकदम फोड़ गया होगे, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा Y one nine one discount code को यूज़ करके सेवेंटी सेवन परसेंट डिस्काउंट में मात्र सोलह सौ नौ रुपये में आप बैच को ज्वाइन कर सकते हो। और कोशिश करना छः जनवरी वाला लें, क्योंकि इसमें आपका कोर्स शुरू हो चुका है। ये बीस जनवरी में, यानी आज से पाँच दिन बाद ये शुरू होगा, तो पाँच दिन को खो मत इस बैच को, क्योंकि बाईस से अट्ठाईस फरवरी के बीच आपका एग्जाम है। और ध्यान रखिएगा Adda247 अपने सभी AGNIVEER VAYU वाले बच्चों को टेस्ट सीरीज दे रहा है। Y one nine one S code को यूज़ करके मात्र उनचास रुपये में आप इस टेस्ट सीरीज का फ़ायदा उठा सकते हैं, चाहे एक्स ग्रुप की हो, वाई ग्रुप की हो या दोनों की हो, ओनली फोर्टी नाइन रुपीज़। और NDA का बैच भी, आप में से काफ़ी लोग NDA के भी, तो ये भी बैच आपका शुरू हो चुका है। अगर आपको सभी बैचेस करने हैं, सभी टेस्ट सीरीज चाहिए और सभी वीडियो कोर्स चाहिए, तो आपका डबल वैलिडिटी का फ़ायदा उठा सकते हैं। Double validity Y one nine one code use करें और Defence Ka MAHA Pack लें। आप एक साल का लेंगे तो एक साल का आपको फ्री मिलेगा, यानी दो साल का हो जाएगा। छः महीने का लेंगे तो छः महीने का फ्री मिलेगा, यानी आपका एक साल का हो जाएगा। इसमें AFCAT, CDS और जितने भी Defence के एग्जाम है सब, ये आपको पड़ेगा मात्र बाईस सौ निन्यानवे रुपये का। अब इन बैचेस को आप कैसे ज्वाइन कर सकते हैं, इसके लिए आपको डाउनलोड करनी पड़ेगी Adda247 की एप्लीकेशन। इस एप्लीकेशन को ज़रूर डाउनलोड करें। इस एप्लीकेशन को डाउनलोड करेंगे, इसमें आपको CURRENT AFFAIR, डेली क्विजेस तो मिलेंगे जिनको आप प्रैक्टिस कर सकते हैं, साथ ही साथ आपको subject wise quiz, job alert, magazine, power capsule, notes, articles और वीडियो कोर्सेज भी आपको उसमें मिलेंगे। ओके, <clears throat> और ध्यान रखिएगा सेशन को लाइक, शेयर, कमेंट और सब्सक्राइब जरूर करिएगा और defence adda247 के बेल आइकन को जरूर बता दीजिए, दबा दीजिएगा ताकि आपको हर एक वीडियो मिले। अब बैचेस मैं आपको शो कर देता हूँ, आप बैचेस कैसे ले सकते हैं। आप गूगल पे Adda247 यानी आप हमारी वेबसाइट से भी आप बैचेस को ज्वाइन कर सकते हैं। आप यहाँ पर गए ऑल कोर्सेज में डिफेंस कैटेगरी, अब आपको यहाँ पर सारे दिख जाएंगे। जैसे आप महापैक को देखिएगा, क्योंकि महापैक वन टाइम इन्वेस्टमेंट है और सभी एग्जाम का आपको एक्सेस इसमें मिलता है।
तो 370 घंटे की लाइव क्लासेस, 5000 से ज़्यादा आपको टेस्ट सीरीज, 3000 से ज़्यादा वीडियो कोर्स और आपको 506 ई बुक्स मिलती हैं। ये आपको दो उसमें मिलता है, ये दो साल वाले का प्राइस है, लेकिन जैसे ही आप छः महीने वाले पे करेंगे तो ये प्राइस आपका कम हो जाएगा, ठीक है, नौ हज़ार नौ सौ निन्यानवे। लेकिन इस पर एक और कोड लगाओ, इस पे कोड लगाना है आपको वाई वन नाइन वन। एक पर्टिकुलर बैच ना लेके आप महापैक लीजिए, क्योंकि एक पर्टिकुलर बैच जितने का लेंगे उसमें दो सौ तीन सौ एक्स्ट्रा रुपीज़ देके एक साल के लिए महापैक आज आपको मिल रहा है। तो ये आज इसका फ़ायदा उठा लेना जितने भी स्टूडेंट है। वाई वन नाइन वन कोड में मात्र बाईस सौ निन्यानवे यानी तेईस सौ रुपये में आप महापैक ले सकते हैं। इसमें आपको ना महापैक में देखो टेस्ट सीरीज आपको मैं बताता हूँ, यहाँ पे आपको टेस्ट सीरीज सभी की तो आपको टेस्ट सीरीज मिलेगी। आपको एनडीए करना हो, एसएसबी करना हो, CAPF, AFCAT, CISF, CRPF, सभी की एक तो टेस्ट सीरीज है आपको इसमें मिल जाएगी, ठीक है। और उसके साथ साथ आपको सभी Online Live Classes मिलेंगी, चाहे वो AFCAT की हो, चाहे आप सुपरसोनिक हो, CDS हो, जिसकी भी आपको क्लास करनी है सभी आपको इसमें मिलेगी। CRPF हो, IF हो, तो यानी एक ही बार में आपको सभी क्लासेस इसमें प्रोवाइड हो जाएंगी। तो आप इसको ज़रूर ज्वाइन करें। मैं मिलता हूं आपसे कल दोपहर दो बजे और शाम को साढ़े चार बजे फिर। और वैसे आज शाम को मैं सात बजे, छः बजे एक क्लरिकल एप्टीट्यूड का और ला रहा हूँ लेक्चर बीएसएफ के एग्जाम के लिए, क्योंकि उसका भी एग्जामिनेशन आपका मार्च बारह मार्च को पड़ रहा है। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं शाम को छः बजे। तब तक के लिए जय हिंद, जय Bharat, God bless you all.